नमस्कार, मैं सुमित बागुल, सेक्स एक सुखी जीवन का मंत्र डॉक्टर विजय दहीफले के साथ इस खास ब्रांड न्यू शो में आप सबका तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमें अगर कोई बीमारी होती है तो वो बीमारी हम अपने फैमिली या फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं, पर जब कोई सेक्सुअल समस्या होती है तब हम ऐसा नहीं कर पाते, क्योंकि इस बारे में बात करने में हमें शर्म आती है या फिर हम झिझक महसूस करते हैं। तो दोस्तों, इसीलिए हम लेकर आए हैं सुखी जीवन का मंत्र डॉक्टर विजय दहीफले के साथ। दोस्तों, एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिससे आप आपकी सेक्स रिलेटेड हर एक समस्या का हल पा सकते हो और हमें गाइड करेंगे डॉक्टर विजय दहीफले। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं डॉक्टर के बारे में। डॉक्टर विजय दहीफले ये सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट है। डॉक्टर के क्लिनिक औरंगाबाद, हैदराबाद, दिल्ली में द्वारका, पुणे, नवी मुंबई में नेरुल, दादर, अंधेरी, कल्याण, नासिक, अहमदाबाद और दुबई में है। डॉक्टर विजय दहीफले का भारत एवं अन्य देशों में कॉन्फ्रेंसेस और सेमिनार के लिए आना जाना रहता है, जिसमें डॉक्टर सेक्स रिलेटेड सलाह मशवरा करते रहते हैं। चलिए दोस्तों, आपको डॉक्टर साहब के क्लिनिक्स के बारे में पता चल गया है। डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं। Doctor, welcome to the show.
नमस्ते।
डॉक्टर, हम बात कर रहे हैं सेक्सुअल डिसफंक्शन की और पब्लिक डिमांड की वजह से आप अलग-अलग टॉपिक्स के ऊपर हमारे साथ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हो।
Sure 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 yeah
तो आज के इस सर एपिसोड में हम आपसे जानना चाहेंगे कमजोरी कौन से कारण होती है और उसके आ, इलाज क्या होते हैं, उसके मेजर्स क्या होते हैं।
yeah definitely
तो sir, सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा, कमजोरी, बहुत सारे जन बोलते हैं कमजोरी हुई है, पर ये होता क्या है?
sure sure yes yes डेफिनेटली सुमित जी, यहाँ पे हम सेक्स एजुकेशन, सेक्स अवेयरनेस और सेक्सुअल सेफ्टी, इसके तहत पूरी सेक्स रिलेटेड इंफॉर्मेशन साइंटिफिक स्वरूप से देने जा रहे हैं। कमजोरी एक ऐसा शब्द है, जब आप सुनोगे तो आपको ऐसा लगता है भाई पूरी की पूरी ताकत चली गई। ये देखो, पूरी बॉडी की ताकत चली जाना वो कमजोरी अलग है, और सेक्सुअल डिफिशियंसी यानी किसी भी कारणवश आप सेक्स कर नहीं पाते हो, किसी कारणवश आपको कठोरता नहीं आती है लिंग में, या किसी कारणवश आपके पार्टनर को आप सेटिस्फाई नहीं कर सकते हो, मतलब आपका सेक्स 15, 20 या 30 मिनट तक प्री प्ले या फोर प्ले ये नहीं कर पाते हो और दिए हुए समय के पहले ही आप ड्रॉप हो जाते हो, इसे कहते हैं कमजोरी।
डेफिनेटली सर, लिंग में कमजोरी आने के क्या बेसिक कारण रहते, थोड़ा उसके बारे में बताइए।
डेफिनेटली अभी एक कारण सबको मालूम होना बहुत ज़रूरी है। सबको लगता है भाई मेरी एज अभी बढ़ गई, अभी मैं तो काम से गया, अभी कुछ मेरा हो नहीं सकता, मुझे डायबिटीज़ हो गया, बीपी हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है। कमजोरी क्यों आती है, उसके कौन कौन से कॉजेस है? Neurogenic, psychogenic, vasculogenic, corporal. In short बोलूँगा क्या होता है, कुछ आपकी दिमाग के प्रेशर है, कार्पोरल यानी आपके लिंग के अंदर जो सप्लाई जाना चाहिए, ब्लड का प्रवाह जाना चाहिए, वो नहीं जाता है। बाद में आता है न्यूरोलॉजिकल, यानी ब्रेन के तरफ से जो सेंसेशन आते हैं वो तुम्हारे पेनिस तक जाते नहीं हैं। और वास्कुलोजेनिक यानी कुछ वेसल का डैमेज है, कोई फ्रैक्चर है या उसका व्यास या सब डायमीटर कम हुआ है, शायद डायबिटीज़ हो या बीपी से हो, ऐसे कारण की वजह से जब आपको कठोरता नहीं आती है, ये मेन कारण रहते हैं, लेकिन ये सब के सब समझिए बहुत अच्छी तरह से हम ट्रीट कर सकते हैं।
डेफिनेटली सर, एक दर्शक का कॉल ले लेते हैं पहले और उसके बाद में मैं और कुछ सवाल पूछना चाहूँगा।
या श्योर चलेगा। हम्म
हमारे साथ रोहित जी है पुणे से। रोहित जी, आपका सवाल पूछ सकते हो।
हेलो।
हाँ बोलिए।
सर जी हस्तमैथुन करने से कमजोरी आती है क्या?
ओके एक्सेलेंट। ये मैं इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, पता नहीं है इसका बेसिक इंफॉर्मेशन।
यस सर, ये भी बहुत लोगों को ये सवाल हाँ, पता नहीं है।
बेसिकली हस्तमैथुन क्या होता है मैं बोलूँगा आपको कि जब मेल में अपने हाथ के वजह से आपको पेनिस को उसको हम प्रेस करके कॉम्प्रेस करके उसे हम एंजॉय लेने का ट्राई करते हैं, उसे कहते हैं हस्तमैथुन।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये हस्तमैथुन से कमजोरी आती है क्या? डेफिनेटली आती है। क्यों आती है? क्योंकि हमारा ब्रेन जो है वो हमारे प्रेशर को लर्न करता है और हमें पार्टनर से ज़्यादा हाथ से करने में इंटरेस्ट आने लगता है। तो एक ही कहूँगा, समझो आप लिमिट में करोगे, कुछ लुब्रिकेंट यूज़ करके करोगे तो ये हस्तमैथुन काम में आता है। अदरवाइज हम उसको ज़्यादा प्रेशर देने की वजह से कार्पोरा का सप्लाई कम हो जाता है, टेस्टोस्टेरोन की मात्रा चेंज हो जाती है और हमारा माइंड उसको लर्न करता है।
हम्म।
तो डेफिनेटली कमजोरी और ये शीघ्र पतन और हस्तमैथुन, ये तीनों का बहुत बड़ा रिश्ता है। लेकिन विशेषज्ञ से मिलकर, सेक्सोलॉजिस्ट, यूरोलॉजिस्ट और एंड्रोलॉजिस्ट से मिलकर इसे बहुत अच्छी ट्रीटमेंट अवेलेबल है।
सर, थोड़ा हमें कमजोरी के निदान के बारे में बताइए, ये निदान कैसे करते हैं?
यस करेक्ट। एक तो यहाँ पे मैं हमेशा कहता हूँ कि भाई आप पार्टनर आ जाओ, मेल और फीमेल एक ही एक्टिविटी नहीं है।
हम्म।
बहुत बार मैं ऐसे मेरे ऊपर ही दिखाऊँ, हमारे इस शोध की वजह से उसका फीमेल पार्टनर उसे लेके आता है कि भाई मेरा पार्टनर परफॉर्म नहीं कर रहा है, ज़्यादा देर काम नहीं कर सकता है, यानी सेक्स नहीं कर सकता है।
हम्म।
पहला साइन आता है आपको उत्तेजना नहीं आना, और वो नहीं आने के बाद हम आगे जाते हैं उसके टेस्ट के लिए।
हम्म।
हार्मोनल टेस्ट है, सिर्फ एफ एस एच है, एल एच है, टेस्टोस्टेरोन है, प्रोलैक्टिन है, उसमें कोई इम्बैलेंस है क्या? बहुत बार हम जरूरत पड़े तो उसके N T P, natural penile tumescence, यानी मॉर्निंग आवर्स में उसके इरेक्शन होते गए, ये हम पूछते हैं, या हम कलर डॉपलर की स्टडी करके पेनिस को सप्लाई अच्छा हो रहा है कि वो देखते हैं। लेकिन इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगा तो हम ये ट्रीटेबल है, बहुत अच्छी सर्जरीज कर सकते हैं। यानी ये समझ के हम मुझे कमजोरी है, डिप्रेशन में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है।
सर, थोड़ा मेडिसिन्स के बारे में हम जानना चाहेंगे, कमजोरी के लिए कौन से मेडिसिन्स यूज़ कर सकते हैं, उसके बारे में थोड़ा बताइए।
या अवेलेबल है। यस यस ओके, पहले तो हम क्या करेंगे, लाइफस्टाइल चेंज करना है, उसको स्मोकिंग, ड्रिंकिंग, अल्कोहल कोई लेता होगा तो उसे कम करना है, बंद तो हम नहीं कर सकते इमीडिएटली।
हम्म, हम्म, हम्म।
बाद में हमें काउंसलिंग करना है साइकोलॉजिकल। उसके बाद आता है अलग अलग मेडिसिन जो सेंट्रली काम करते हैं, लोकली काम करते हैं, सप्लाई बढ़ाते हैं। ये हो गया मेडिसिन। मेडिसिन से कुछ फ़र्क नहीं आया तो हम लोकल एप्लीकेंट है, ऑइंटमेंट है, लिलीमेंट है, वो भी देते हैं। और थर्ड पार्ट समझो डायबिटीज़ है, बीपी है, उससे कोई असर नहीं हो रहा है, यानी किसका भी मेडिसिन काम नहीं कर रहा है, इसमें गलती मेडिसिन की नहीं रहती है, उसकी एनाटॉमी में उसका सप्लाई चला जाता है। ऐसे केस में सबसे लास्ट ऑप्शन आता है पेनाइल इम्प्लांट, जिसके बारे में हम और देख सकते हैं।
हम्म, हम्म। डेफिनेटली सर, इसके बारे में बिल्कुल हम जानना चाहेंगे, पर एक और दर्शक का कॉल है, अक्षता जी हमारे साथ है गुवाहाटी से।
या श्योर,
मैडम, आपका सवाल पूछिए, आपका फोन कनेक्ट हुआ है।
जी सर।
हाँ बोलिए।
सर महिलाओं में कमजोरी आई है ये कैसे समझ में आई?
वाह, एक्सेलेंट, ये एक्सपेक्ट कर रहा था मैं, क्योंकि सबको लगता है भाई मेल मुझे ही ऐसा है, मुझे ही इरेक्शन नहीं होता, मैं ही परफॉर्म नहीं करता।
ओके। जी।
इतना काफ़ी नहीं है। जैसा मेल में होता है वैसे भी फीमेल में हार्मोनल इम्बैलेंस होता है, उनकी भी टेस्टोस्टेरोन मात्रा कम हो गई तो उनको वहाँ पे सेक्स में पेन होना, सेक्स करने की भावना नहीं होना, वहाँ पे नीचे ड्राइनेस आना, या जब सेक्स करते हो उस वक्त पेन होना, इरिटेशन होना, ये तरह से सिम्टम आना चालू होता है। बहुत बार लॉस ऑफ लिबिडो, यानी उनका सेक्स के अंदर से इंटरेस्ट ही चला जाता है। तो ये लक्षण रहते हैं कमजोरी के फीमेल्स में, उसे भी बहुत अच्छी ट्रीटमेंट अवेलेबल है। उन्होंने विशेषज्ञ से मिलके, समझो सेक्सोलॉजी से, एंड्रोलॉजी से, यूरोलॉजी से मिलके उन्होंने ओपिनियन लिया, ट्रीटमेंट लेने के बाद बहुत अच्छा रिजल्ट उन्हें मिल जाएगा।
डेफिनेटली सर, आपने अभी अ, एक सवाल के पहले मेडिसिन्स के बारे में बात की, पर ये मेडिसिन्स अगर काम नहीं करेंगे तो क्या करना चाहिए सर?
Sure, yes yes sure, yes. क्या करना चाहिए? अभी देखो एक बहुत कॉमन समस्या है, जनरल डॉक्टर के पास आप जाओगे तो बोलेंगे भैया बस इसका लिमिट हो गया, अभी इसका कुछ नहीं हो सकता। ऐसा नहीं है। ऐसे केसेस में जो सुपर स्पेशलिस्ट है वो क्या करते हैं, डेफिनेटली उसे ऑपरेटिव पार्ट है, कुछ पी शॉट के इंजेक्शन है जिसकी वजह से उसका हम फ्लो बढ़ा सकते हैं, जो सेलुलर थेरेपी है।
हम्म। हम्म।
और उससे भी नहीं हुआ तो पेनाइल इम्प्लांट बोल के एक रामबाण सर्जरी जिसके अंदर हम एक सिलिकॉन का इम्प्लांट डाल के उसे इन्फ्लेटेबल हो या डिफ्लेटेबल हो या सेमी रिजिड हो, ये इम्प्लांट से वो सेक्सुअल लाइफ एंजॉय कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
तो एक ही सबको कहना है, कहाँ पे भी आपको लगे कि मुझे मेडिसिन से कुछ नहीं हो रहा है, इंजेक्शन से कुछ नहीं हो रहा है, तो डिप्रेशन में मत जाओ, मायूस मत हो। ये पेनाइल इम्प्लांट आपको कौन से भी प्रकार की सभी तरह की कमजोरी से अच्छा कर सकता है।
हम्म, हम्म।
तो एक ही कहना है, आप विशेषज्ञ से मिलके ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हो और कुछ पूछना है, समय होगा तो आप पूछ सकते हो।
हम्म, हम्म। सर, पेनाइल इम्प्लांट के बारे में एक आखिरी सवाल पूछना चाहूँगा।
श्योर, या डेफिनेटली है,
आपने बताया है पेनाइल इम्प्लांट क्या होता है, पर अ, बहुत सारे दर्शकों को पता नहीं है कि ये सेफ होता है या नहीं होता, तो थोड़ा उसके बारे में बताइए।
या करेक्ट। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा आपने।
जी।
बोलते हैं पेनाइल इम्प्लांट लगाने के बाद मुझे सेंसेशन आएगा क्या, मुझे यूरिन करने में कुछ तकलीफ होगी क्या, या मुझे इजैकुलेशन में यानी वीर्य निकलने की तकलीफ होगी क्या, या मुझे बच्चा नहीं होगा क्या।
हम्म। हम्म।
मैं एक ही कहूँगा, आप फिगर्स में देख सकते हो, ये सिलिकॉन इतना अच्छा मटेरियल है जिसका बॉडी को कोई एलर्जी नहीं है, कोई रिएक्शन नहीं है, और वो डालता है या नहीं है, यानी उसके अंदर रहे या नहीं है हम पता नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
उसको मूवमेंट करने की वजह से सेक्स होने के बाद उसको नीचे कर सकते हैं, नॉर्मल सेंसेशन आएगा, इजैकुलेशन होगा, नॉर्मल आपको एक लाइफ जो है सेक्सुअल आपका पार्टनर भी एंजॉय करेगा। तो एक ही कहना है, ना कोई यूरिन का प्रॉब्लम, ना कोई सेंसेशन का प्रॉब्लम, या कोई लिबिडो का प्रॉब्लम, कुछ भी नहीं आता है। यानी आपको सब नहीं बोलेंगे तो आपको इम्प्लांट किया है या नहीं किया है ये पता भी नहीं चलेगा।
हम्म, हम्म। Okay doctor, thank you so much.
या
आपने सारी चीज़ें बहुत ही आसान शब्दों में हमको बताई है, पर सर समय की थोड़ी पाबंदी है, इसलिए आज के इस एपिसोड में हमको यहीं पे रुकना पड़ रहा है।
या श्योर चलेगा।
पर दर्शकों, आपको अगर सर की राय लेनी है तो आपके स्क्रीन पे जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिख रहे हैं उसके जरिए आप सर की अपॉइंटमेंट ले सकते हो और बहुत ही पॉजिटिव तरीके से सर का कंसल्टेशन आप पा सकते हो।
Thank you.
चलिए दोस्तों, आज के इस शो में समय हो चला है यहीं पे रुकने का। शुक्रिया।